Welcome to Pure Cooking. इस वीडियो में मैं chukke ki bhaji और mutton की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बहुत ही टेस्टी सालन बनता है। chukke ki bhaji मैं आपको आगे बताऊंगी। तो देखिए, इसके लिए मैंने कुकर में 1 कप oil गरम कर लिया है। इसमें 2 Onion ऐड करेंगे और Onion को अच्छे से फ्राई करेंगे। साथ साथ में हम इसमें मसाले भी ऐड करेंगे। Salt ऐड कर देंगे टेस्ट के हिसाब से, half teaspoon turmeric powder, 1 teaspoon ginger garlic paste. और यह भाजी जो है हरी मिर्ची में अच्छी लगती है, तो आप हरी मिर्ची का paste two teaspoon, one teaspoon add करेंगे। अगर आप हरी मिर्ची नहीं खाते हैं तो ही आप लाल मिर्ची ऐड करिए, नहीं तो अगर आप हरी मिर्ची से प्रॉब्लम नहीं है तो हरी मिर्ची का पेस्ट ही ऐड कीजिए। ये भाजी हरी मिर्ची में बहुत टेस्टी बनती है। और 300 ग्राम हमें इसमें हड्डी वाला mutton ऐड करना है और थोड़ा सा mutton में फैट रहे तो बहुत अच्छा बनता है ये सालन। और mutton को देखिए मैंने अब अच्छे से भून लिया है। अब हाफ ग्लास पानी ऐड करेंगे और इसे प्रेशर कुक कर लेंगे। 3 से 4 विजिल में mutton अच्छे से गल जाएगा। अब देखिए प्रेशर रिलीज़ हो गया है। स्टोव की फ्लेम फुल कर देंगे और प्याज और mutton को अच्छे से भून लेंगे। अब देखिए mutton अच्छे से भुन गया है, प्याज भी अच्छे से मैश हो गई है। तो हम इसमें chukke ki bhaji ऐड करेंगे। देखिए ये chukke ki bhaji है, इसे मैंने धो के चॉप कर लिया है और छन्नी में रख दिया था ताकि इसका एक्सेस वाटर निकल जाए। और ये भाजी हम इसमें ऐड करेंगे। बहुत ज़्यादा भाजी इसमें ऐड नहीं करना है, नहीं तो सालन टेस्टी नहीं बनेगा। अच्छे से मिक्स करेंगे और कुकर का लिड लगा देंगे और 3 विजिल के लिए इसे पका लेंगे। ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। अब देखिए प्रेशर रिलीज़ होने के बाद में मैंने इसे खोल लिया है और अच्छे से इसे फिर से हम भून लेंगे फुल फ्लेम पर और भाजी को एकदम मैश कर, कर देंगे। तो जैसे मैंने कहा बहुत ही टेस्टी ये सालन बनता है chukke ki bhaji का, तो ज़रूर ट्राई कीजिए ये सालन और कोशिश कीजिए कि जो मैंने मेजरमेंट्स बताए हैं उसी पर आप बनाएं तो आपको बहुत टेस्टी भाजी का रेसिपी बनेगी। अब देखिए अच्छे से oil रिलीज़ हो गया है, मैंने इसे सर्व कर दिया है। इसे गर्मा गर्म चावलों के साथ में, रोटी के साथ में सर्व कीजिए। लाइक ज़रूर करिए वीडियो को और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स से सब शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Pure Cooking channel को ऐसे यूज़फुल वीडियोस के लिए। Thanks for watching. और जो भी मेरी रेसिपी आप ट्राई कर रहे हैं मुझे उसे इंस्टाग्राम पे पोस्ट कीजिए।